क्या तय हो गया है कि बहुजन समाज पार्टी समाजवादी पार्टी के साथ गठजोड़ में चुनाव लड़ेंगी? अब तीन पार्टियां दमखम दिखाती हुई उत्तर प्रदेश में नजर आएंगी। नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. ऐसा इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि समाजवादी पार्टी ने कांग्रेस पार्टी के साथ गठजोड़ कर लिया है। समाजवादी पार्टी ने जहां तिरसठ सीटें अपने पास रखी हैं तो वहीं कांग्रेस पार्टी को सत्रह सीटें दी हैं। लेकिन इस बीच में ये कहा जा रहा है कि जल्द बसपा सुप्रीमो mayawati भी हाथ मिला सकती है और बसपा सुप्रीमो इंडिया गठबंधन में शामिल हो सकती हैं। ये सिर्फ कयास लगाए जा रहे हैं क्योंकि mayawati ने अपने जन्मदिन के अवसर पर यह कहा था कि वो अकेले चुनाव लड़ेंगे, किसी भी पार्टी पर भरोसा नहीं करेंगे। लेकिन एक एक करके कई सांसद, कई विधायक उनका पाला छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं, तो ऐसे में मजबूरन mayawati को यहाँ पर फैसला बदलना पड़ सकता है। इस बीच ये कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी, कांग्रेस पार्टी और बहुजन समाज पार्टी मिलकर चुनाव लड़ेंगे और चुनाव में बीएसपी को समाजवादी पार्टी की तरफ से 25 सीटें दी जाएंगी। और यहाँ पर आपको बात करें तो समाजवादी पार्टी अड़तीस सीटों पर चुनाव लड़ती हुई दिखाई दे सकती है और कांग्रेस पार्टी वहीं सत्रह सीटों पर, यानी कि सीटों का बंटवारा होगा तो समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी पार्टी के बीच में होगा। समाजवादी पार्टी वहीं अधिकतम सीटें बीएसपी को देती हुई नजर आएगी। इस बात की चर्चाएं अब तेज हो रही हैं। इस बात को लेकर औपचारिक ऐलान कब किया जाएगा ये तय नहीं है, लेकिन ये जरूर कहा जा रहा है कि गठबंधन mayawati का, कांग्रेस का और समाजवादी पार्टी का देखने को मिल सकता है। क्या ऐसा होता हुआ नजर आ सकता है? इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय बनती है? क्या mayawati को इंडिया गठबंधन में शामिल हो जाना चाहिए? क्या है आपकी राय? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहे SPN9news। धन्यवाद।